नमस्कार दोस्तों, DD React के एक और रिएक्शन वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलोक। तो आज जो वीडियो मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूं वो वीडियो है डेली स्वैग का और इसका टाइटल है Muslim boy went to attack India, Russia saves India from attack. तो जैसा कि आप सबको पता है कि रशिया ने इस्लामिक स्टेट के एक आतंकवादी को पकड़ा है जो प्लान कर रहा था सुसाइड बॉम्बिंग का भारत में करने के लिए। और आपको तो पता ही है कि रशिया जो है वो भारत के खिलाफ किसी काम को अंजाम होने नहीं देगा, वो भी अपनी जमीन का इस्तेमाल करते हुए। तो रशियन जो सिक्योरिटी एजेंसी है एफएसबी, उसने धर दबोचा उसे और कहा कि देखो ये है और ये जा रहा था करने। तो बड़े हमले को रशिया ने टाल दिया है जो भारत पर होने वाला था इस्लामिक स्टेट के द्वारा। अब इस पर पाकिस्तान की जनता क्या कह रही है, चलिए आइए देखते हैं।
बेसिकली मेरा सवाल आपसे ये है कि एक आदमी जो कि इस्लामिक स्टेट से ताल्लुक़ रखता है, इंडिया पर गया था हमला करने, उसको रशिया के लोगों ने पॉइंट आउट किया और उसकी वीडियो बना के सोशल मीडिया पर वायरल की, जिससे इस टाइम इस्लामिक स्टेट्स की रेपुटेशन बहुत ख़राब हो गई है।
<laughs> अरे मैडम, कुछ तो खबर पढ़ लिख लिया करो। आप कह रहे हो कि इस्लामिक स्टेट की रेपुटेशन खराब हो गई। अरे उसकी रेपुटेशन अच्छी कब थी? आप ये कह रहे हो कि लोगों ने वीडियो बना के डाला, आप पागल हो गए, आपका दिमाग खराब है, आप पढ़ती लिखती नहीं है क्या? वो आईएस का आतंकी था, उसको रूस की जो सिक्योरिटी एजेंसी है एफएसबी, उसने पकड़ा है। आपको जरा भी इल्म नहीं है कि आप किस सब्जेक्ट पर जाकर सवाल पूछना चाहती हैं। पहली लाइन में <laughs> आपकी जो क्या कहें कि कम इल्म वाली बात, जो कि आपके पास जानकारी नहीं है, इसका इसी बात का पता चल गया आपको कि आपको जानकारी ही नहीं है सब्जेक्ट की कि आप क्या सवाल पूछने जा रही हैं। मेरी सलाह है कुछ पढ़ लिख लिया करें और पढ़ लिख कर आएं और सवाल पूछें, क्योंकि इससे ना आपका मजाक बनेगा अभी। आप समझिए इस बात को।
उस आदमी ने खुद माना है रशिया के लोगों के सामने कि मैं टर्की से आया था, इस्लामिक स्टेट से, मतलब मुसलमान हूँ और मैं इंडिया पर छोटे हमला नहीं बल्कि मैं पॉलिटिक्स लेवल पर एक बड़ा हमला करना चाह रहा था और करने आया था। आपको क्या लगता है कि ये चीज़ के बाद कंप्लीट इस्लामिक स्टेट्स की रेपुटेशन इंटरनेशनल लेवल पर क्या बन जाएगी?
देखिए जी, पहले
यार मेरी हंसी नहीं रुक रही है। पॉलिटिक्स लेवल पर हमला था, इस्लामिक स्टेट की रेपुटेशन दुनिया भर में कम हो जाएगी। अरे वो मोहतरमा, वो आतंकवादी संगठन है, आतंकवादी संगठन की रेपुटेशन अच्छी नहीं होती है। <laughs> आ, इनका नाम क्या है? इनका नाम मैं जानता हूं, अनम शेख। अनम शेख जी प्लीज आपके लिए तालियां। प्लीज आप अगर ये वीडियो देखें तो इसको मजाक में मत लीजिए, या आपकी बेहतरी के लिए मैंने ये बातें बोली कि ऐसा अच्छा नहीं लगता कि आप जब आएं और वीडियो बनाएं ऐसे सीरियस इशू पर और आप ऐसी बचकाना बातें करें जिसमें साफ झलकता हो कि आपको कुछ पता नहीं है सब्जेक्ट के बारे में, आपने पढ़ाई नहीं करी है इसकी।
तो हम लोग एक इंसान है, उसके बाद मुसलमान हैं। ये तो टोटली गलत है। इसमें एक एक गलत तासुर जाता है कि मुसलमान पहले भी हम लोग पे बड़े इल्ज़ाम लगे हुए हैं कि ये लोग टेररिस्ट हैं, ये लोग इस तरह की गिरोहबंदियाँ करते हैं, हमले करवाते हैं। तो इससे एक और एक नेगेटिविटी जो जैसे आपको पता है पीछे दिन न्यूजीलैंड में एक यहूदी ने मुसलमान लोगों को मारा, तो क्या तासुर कि ऐसे ये भी एक गलत तासुर है कि मुसलमान इंसान को कहीं पे ही भी मारना गलत है, चाहे वो कोई यहूदी है, चाहे हिंदू है, मुस्लिम है, क्योंकि उसने जो किया है या जो वो कर रहा है दुनिया में उसका जवाब दे तो उसने होना है। आपको किसी ने जज नहीं लगाया कि आप जाएं और उन पर हमला करें, उनको मार दें, कहीं भी ऐसा नहीं लिखा हुआ। इस्लाम तो एक ऐसा मज़हब है जो आपको ये दर्स देता है कि यार अगर कोई मुसलमान होना चाहता है ना तो आपको अखलाक देख के, आपके अमल के देख के मुसलमान हो, ना कि आप उसे ज़बरदस्ती मुसलमान करें। तो इस्लाम तो एक ऐसा मज़हब है।
आ, मैं यहाँ आपकी बात टोकती हूँ, आपने कहा है हम मुसलमान हैं, ठीक है, आगे ही हम लोगों को पॉइंट आउट किया जाता है, इस नाम से पुकारा जाता है कि मुसलमान जो है वो टेररिस्ट है। इस नाम को हटाने की बजाय अपने ऊपर से हम मज़ीद वो हरकत करते हैं जिससे हम लोग साबित करते हैं कि हम पे जो तोहमत लगाई गई है वो बिल्कुल ठीक है। आपको क्या लगता है कि इस चीज़ के बाद आगे इस्लामिक स्टेट्स, जैसे कि मोस्टली मैं पाकिस्तान को करूँगी कि पाकिस्तान में इन्वेस्टर नहीं आते, डरते हैं और इन्वेस्टर जो है अपनी इन्वेस्टमेंट ज़रा भी नहीं करना चाहते, आपको लगता है इस चीज़ के बाद क्या पाकिस्तान और बाकी इस्लामिक स्टेट्स जो हैं वो इंटरनेशनल लेवल पर काम करने के लिए आ, कुछ अरसे के लिए ठीक रहेंगी?
देखिए जी, पहले तो हमारे मुल्क में कुछ सियासी सूरत हाल ऐसी है कि लोग इन्वेस्ट किया, वैसे भी मामलात ऐसे हैं, उसके बाद ये एक और गलत काम हो गया। इसमें ये होता है कि जो शरीफ आदमी होता है वो कहीं बाहर जाने से डरता है तो इन्वेस्ट तो बड़ी दूर की बात हो जाती है। तो डेफिनेटली ये एक अच्छा नहीं अमल नहीं और ना ही ऐसा होना चाहिए आने वाले दिनों में, क्योंकि पहले ही देखिए मैंने आपकी बात की कि जो जज़ा और सज़ा का अमल है वो अल्लाह का है, तो हमें बनने की ज़रूरत नहीं है जज।
रशिया बहुत ज़्यादा सपोर्ट करा है इंडिया को, आज इंडिया को उसने एक हमले से बचा दिया जो कि बहुत ज़्यादा बेनिफिट हो सकता है इंडिया के लिए। आपको क्या लगता है रशिया इंडिया की क्यों मदद कर रहा है, डे बाय डे उसके साथ ताल्लुक क्यों बना रहा है, क्या बेनिफिट्स हैं?
देखें, ये तो हमारे हमारे जो ऊपर बैठे इस्टेब्लिशमेंट या उन लोगों को सोचने की ज़रूरत है हमारे रशिया के साथ ताल्लुकात कैसे होने चाहिए। ये एक वैसे बड़ी लंबी जो डिबेट हो जाती है कि रशिया को हमने अपना साथी बनाना है, दोस्त बनाना है, तो आपको अपनी पॉलिसी चेंज करनी है, क्योंकि हमारे इस वक्त ऑल ओवर जो वर्ल्ड है ना, यहाँ बड़े बड़े ग्रुप्स काम करें जी। एक ग्रुप में अमेरिका में तो एक ग्रुप में रशिया है। अगर आप अमेरिका के पास बैठेंगे तो रशिया हमारा मुखालिफ है, रशिया की तरफ बैठेंगे तो अमेरिका हमारा मुखालिफ है। ये खुली बात है, ये कोई ढकी छुपी बात नहीं है।
लेकिन हमारा मुखालिफ है ना इंडिया के साथ, तो वो दोस्ती बना रहा है, बहुत इंटरनेशनल लेवल पर वो काम कर रहा है, ट्रेड कर रहा है, इंपोर्ट एक्सपोर्ट कर रहा है और बहुत से वैसे ही अपने आ, मतलब एक फ्रेंडली ताल्लुक बना रहा है। पाकिस्तान के साथ क्यों नहीं?
देखिए, जब आपने आप खुद आपके सवाल में ही आपका जवाब है कि जब आपका हमसाया हमारा रशिया हमारा ज़्यादा करीब है, हमने उससे ताल्लुकात नहीं बनाने जाके हमने यूरोप में ताल्लुकात बनाने, तो फिर डेफिनेटली जो हमारा हमसाया वो हमारा मुखालिफ ही होगा, वो हमारे को साथ नहीं देगा। तो यहाँ भी सेम ऐसा है, जब हमने रशिया से ट्रेड ही नहीं करनी तो रशिया आपको कैसे सपोर्ट करेगा?
अच्छा सर, आखिरी सवाल मेरा आपसे ये है कि इस टाइम आपको पता है कि गेट लॉस्ट पाकिस्तान इस बरतीन इवन टर्की में दो दफ़ा ट्रेंड चला गेट लॉस्ट पाकिस्तानीज़ का, और ये कोई छोटी बात नहीं है, एक पूरी दुनिया में इमेज क्रिएट हो जाती है और पता चलता है कि पाकिस्तानियों को ये चीज़ के लिए कहा गया है। आपको क्या लगता है कि आज तक कभी भी इंडिया जो कि हमारा हमसाया मुल्क, सब कॉन्टिनेंट में हम अलग होने वाले एक साथ, उसके लिए कभी हमने ऐसा नहीं सुना, इवन हर तरफ से अच्छी ही मतलब न्यूज़ आती है इंडिया के रिलेटेड, तो आपको क्या लगता है क्या वजह है जो कि पाकिस्तान डिग्रेड और इंडिया को नहीं किया जाता?
एक्चुअली हमारी जो ख़ारजा पॉलिसी है वो
अच्छा, इसका इनका जवाब सुन लूँ उसके पहले मैं एक चीज़ आप लोगों को बता दूं कि बड़ा अच्छा लगा कि जो मैंने वीडियो बनाया get out Pakistanis in Britain, वो पहला वीडियो था और उस वीडियो ने पाकिस्तान में नैरेटिव को पहुंचाया और पाकिस्तान के लोग मेरे वीडियो के बाद, आप यूट्यूब पर जाके सर्च करिएगा तो सबसे पहला जो पुराना वीडियो आएगा वो मेरा ही आएगा, गेट आउट पाकिस्तानीज मैंने Defence Detective पे बनाया था। और उसके बाद वहां की मीडिया में इस बात पर चर्चा हुई, मीडिया यानी कि हर जगह, कि भाई get out Pakistanis in Britain चालू हो गया वहां पे। तो वो लाइन जो थी वो मेरी दी हुई थी, वो नैरेटिव मेरा सेट किया हुआ था और उसमें कोई मैंने प्रोपेगेंडा नहीं किया था, उसमें मैंने बतौर सबूत सारी चीजें पेश की थी, हर एक चीज की मैंने प्रूफ ला कर दिया था कि भाई देखो इसलिए हो रहा है ऐसा। और बहुत सारी चीजें थी जो मैं उसमें जोड़ सकता था लेकिन नहीं जोड़ी, वो किसी और वीडियो के लिए रखी है, कभी और उसका इस्तेमाल करूंगा, वो बड़ा हथियार है तो कहीं और करूंगा इस्तेमाल। लेकिन ये देखकर मुझे बड़ा अच्छा लगा कि जो मैंने बात कही वो पाकिस्तान के यूट्यूबर उन्होंने सवाल पूछे हैं, तो आप सोचिए कि डायरेक्शन सही है।
कोई ख़ास बेहतर नहीं है। दूसरा, जैसे एक मछली सारे तालाब को गंदा करती है, हमारा एक छोटा सा काम वो हाईलाइट हो जाता है, तो हमारे अपने यहाँ लोग हैं वही हाईलाइट कर देते हैं कि बाहर के दुश्मन की ज़रूरत तो है नहीं। नहीं तो इंडिया में ऐसा जो होता है, इंडिया में उनकी जो ख़ारजा पॉलिसी बहुत बेहतर है, उस पर बड़ा अच्छा काम करते हैं। हमारी को ख़ारजा पॉलिसी बेहतर नहीं है, इसलिए हम लोग जो है ज़ेर अताब आ जाते हैं।
बहुत अच्छा लगा, thank you so much sir.
देखिए, मैं थोड़ा सा इसको ज़रा पीछे से फॉलो अप लेना चाहूँगा इस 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 प्रॉस्पेक्ट में कि आप पहले तो डिफाइन करेंगे इस्लामिक स्टेट कहते किसे हैं आप लोग, ठीक है। जिस तरह आपने कहा कि टर्की एक इस्लामिक स्टेट, आई मीन आप लोग जाके विजिट करें, मैं अभी थ्री मंथ्स पहले टर्की से वापस आया हूँ। आपकी डेफिनेशन के अकॉर्डिंग जो इस्लामिक स्टेट की डेफिनेशन होती है उस पर पूरा नहीं उतरेगा, ठीक है। तो I guess एक एक ग्लोबलाइजेशन हो चुकी है और हर कंट्री जो है वो इंटरकनेक्ट हो चुकी है और अब ना बाउंड्री लेवल से या कंट्री लेवल से निकल के बहुत सी चीज़ें हो रही हैं। और रही कि जिस तरह की स्टेटमेंट आपने बताई है उसकी डीप डाइव के what actually happened, but I kind of know कि इस तरह की फैब्रिकेटेड स्टोरीज ना वो all around the internet, all around the news, वो हमेशा से just to you know sell the hot topic, ठीक है, तो वो हमेशा से रही हैं। और
आपने कहा है कि जैसी डेफिनेशन है इस्लामिक स्टेट्स की वो उस पर पूरा नहीं उतरते, क्यों? जबकि हम एक मज़हब, एक इस्लाम के नाम पर बनने वाले मुल्क हैं, इस्लामिक स्टेट, फिर हम क्यों नहीं पूरा उतरते?
आ, ये आपकी स्ट्रॉन्ग, उससे भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग स्टेटमेंट कि हम इस्लाम के नाम पे बनने वाले हैं। देखिए इसमें शुरू से ही ना दो ही माइंडसेट रहे हैं कि आइदर पाकिस्तान इस्लाम के नाम पे बना था या ह्यूमन राइट्स के नाम पे बना था? तो I guess इसमें थोड़ा इसमें कॉन्ट्रडिक्शन शुरू से रही है कि अगर इस्लाम के नाम पे बना था तो उसको लीडर लीड भी इस्लामिक एक किसी लीडर को करना चाहिए था। और अगर इस्लाम के नाम पे बना था तो of course why there are lot of more Muslims in in India currently comparatively Pakistan से ज़्यादा। और अगर इस्लाम के नाम से बना था तो बांग्लादेश क्यों अलहदा हुआ था? तो I guess it's a whole debate आप लोगों का टाइम इतना नहीं होगा।
बिल्कुल, आपने बिल्कुल बात ठीक की है। बांग्लादेश जो कि पाकिस्तान से अलग हुआ, आज तक बांग्लादेश जब से अलग हुआ वो पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात अच्छे नहीं बना पाया। क्यों? क्योंकि उसको कोई फैक्ट्स नज़र आते थे। आज अगर हम देखें वो इंडिया के साथ लोन भी ले रहा है, ट्रेड भी कर रहा है, बट पाकिस्तान के साथ नहीं है। इवन पाकिस्तान से अच्छी इकोनॉमी इस टाइम बांग्लादेश की हो गई है। अगर हम बात करें इंडिया के बाकी स्टेट्स के साथ, इस्लामिक टर्की के साथ भी वो ट्रेड कर रहा है, फिर पाकिस्तान और इंडिया के ताल्लुकात क्यों अच्छे नहीं बन रहे? इवन पाकिस्तानी कहते हैं इंडिया बुरा है और इंडिया अच्छा नहीं है, फिर पाकिस्तान के यूएसए, टर्की और बांग्लादेश या बाकी किसी ममालिक के साथ इतने अच्छे ताल्लुकात नहीं है जितने इंडिया के हैं, क्यों?
देखें हमें अपना जवाबदेह ज़्यादा है कि वो क्यों बेहतर है हमसे, वो हमें नहीं पता, हम क्यों बुरे हैं ये I guess मैं बता सकता हूँ। तो पहली बात जो ये कि मुझे जो सबसे ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक लगती है, I guess we should stop for a while, okay. पहली बात हमें प्रॉब्लमेटिक जो मुझे लगती है ना, वो हमारा ये है कि हम हम एक आइडेंटिटी क्राइसिस में हैं और उस आइडेंटिटी क्राइसिस से हम आज तक नहीं निकल सके। हमें कल्चरली आज तक समझ नहीं आई कि हम लोग स्टैंड कहाँ करते हैं। आइदर वी आर मुस्लिम्स और either we are you know culturally representing our self on daily basis. हम कभी कहीं पे मॉडर्निटी को थोड़ा सा अडॉप्ट करते हैं, कभी पे हमारी इस्लामाइजेशन आ जाती है, ऊपर से हमारा लॉ भी कोई कॉमन लॉ है, कहीं पे अमेंडमेंट्स हुई हुई हैं इस्लामिक लॉ की, तो हमेशा ना हम एक कंफ्यूज एक स्टेट में रहे हैं शुरू से। तो I guess पहले हम उसको फॉर्मुलेट करना चाहिए कि हम स्टैंड कहाँ पे कर रहे हैं, तो उसके बाद ही हम किसी भी चीज़ पे रिजॉल्व कर पाएंगे। हम लोगों को जब बेस राइट हमारा जो रूट लेवल है वो हमें क्लियर नहीं है, तो हम किसी भी बड़ी प्रॉब्लम पे हम I guess हम फर्म फर्मली नहीं स्टैंड कर सकते।
आखिरी सवाल मेरा आपसे ये।
ये बात बिल्कुल इन भाई साहब को मैं साधुवाद देना चाहूँगा कि इन भाई साहब ने बात बहुत सही की है। एक जो शब्द इस्तेमाल किया है ना, आइडेंटिटी क्राइसिस, ये 99% पाकिस्तान की आवाम इससे जूझ रही है। वो सच को स्वीकारते नहीं है कि वो उनका जो कल्चर है, उनकी सारी चीजें हैं, वो इंडियन हैं, उनकी जो कनेक्टिविटी है वो इंडिया से ज्यादा है, लेकिन वो स्वीकार कर लेंगे तो इसमें उनकी हार हो जाएगी, क्योंकि इंडिया को तो अपना दुश्मन मानते हैं, इंडिया को वो एक हिंदू के तौर पर देखते हैं, तो भाई वो हिंदू से कम कैसे हो सकते हैं, तो वो मानेंगे नहीं। दूसरी तरफ आपका कनेक्शन और कहीं नहीं है, कुछ कहेंगे कि जी हम टर्किश हैं, कुछ कहेंगे कि हम अरबी हैं, तो कुछ कहेंगे कि हम ये हैं, हम वो हैं। तो ये इतना घालमेल हो चुका है क्योंकि आपने सच्चाई जो थी उसको स्वीकारा नहीं कि आप इंडियन हो, बेसिकली आपको इंडियन कल्चर ज्यादा सूट करता है आपको, क्योंकि आप यहीं से गए हो। और मैं आपको बात सुनाना चाहूंगा, मुझे याद आ रहा है कि एक पाकिस्तानी एक्टर हैं, उन्होंने इसे लेकर किसी इंटरव्यू में यह बात कही थी, जिसके बाद पाकिस्तान में बड़ा बवाल मचा था और उनको तो गद्दार तक करार दे दिया गया था। वो सुन लीजिए वो बात।
मुझे आज तक किसी ने इस सवाल का जवाब नहीं आ, कोई भी दे पाया कि पाकिस्तानी कल्चर है क्या। We were part of a subcontinent, you know, we shared, अब अब तो बॉर्डर्स आ गए हैं, but we were India, right?
बिल्कुल।
So हमारा कल्चर ईरान से तो नहीं है, हमारा कल्चर टर्की से तो नहीं है। Ertugrul is you know part of our history, but a Bollywood, a Bollywood is more part of our culture because we used to share share that uh, rather than you know let's say अगर आप सिर्फ सिनेमा और आर्ट की बात करें, ईरानियन सिनेमा हो गया, टर्किश सिनेमा हो गया, टर्किश टेलीविजन हो गया, उससे कई ज़्यादा तो हमने हमारा इन्फ्लुएंस इंडिया से है।
या
डिस्पाइट द रेडिकलाइजेशन, डिस्पाइट के जो हमारे अंदर इस्लामाइजेशन थोड़ी आई है, and and I say this because हमने इस्लाम को वेपनाइज कर दिया है, और हमने इस्लाम को वेपनाइज किसके खिलाफ किया है?
जी। ओके।
सॉफ्ट टारगेट्स के खिलाफ किया है, औरतों के खिलाफ, एक्ट्रेसेस के खिलाफ।
सुना आपने? तो यही वो सच्चाई है, लेकिन ये पाकिस्तान की 99.99% जनता मानना नहीं चाहती। इसलिए नहीं मानना चाहती कि उनको लगता है कि हम इससे कमतर घोषित हो जाएंगे, हम हम हमारा रुतबा कम हो जाएगा। लेकिन अब क्या कहें, ज्यादा अकलमंद होना भी अच्छी बात नहीं है, और पाकिस्तानी अपने आप को बड़ा अकलमंद समझते भी हैं। <laughs>
है कि रशिया ने जिस तरह से इंडिया को एक सेव किया है, आपको क्या लगता है रशिया और इंडिया के ताल्लुकात वैसे भी बहुत ज़्यादा हाइप क्रिएट कर रहे हैं, अच्छे हैं, लेकिन क्या वजह लगती है जो रशिया इंडिया के साथ और इंडिया रशिया के साथ ताल्लुकात बना रहा है?
देखिए, इस पर मेरी कोई इतनी ग्रिप नहीं है, इन्फॉर्मेशन नहीं है मुझे इस वक्त, but India is growing and that's a fact. IT में ले लें या आप ओवरऑल ले लें, क्योंकि आ, मैं उस इस चीज़ को इतना अंडरस्टैंड कर सकता हूँ कि that they are actually trying to prove their self as secular country. तो वो किसी तरह की भी ना उन अफेयर्स या उस तरह की रिलीजियस जो भी उनके मसले मसाइल हैं वो इतने ज़्यादा नहीं हैं उनके उनकी ग्रोथ को रोक सकें। हमारे में क्योंकि डिवीजन बहुत ज़्यादा हो जाती है सेक्ट वाइज और हर तरह से, तो I guess हम लोग उस चीज़ों में ज़्यादा पड़े हुए हैं कि हम पॉलिटिकली उसको देखें। और IT India की last year, I don't know if I am wrong और राइट, बट पाकिस्तान सऊदी अरब ने जितना पेट्रोल का रेवेन्यू जनरेट किया ना, उससे ज़्यादा IT ने जनरेट किया है इंडिया में। तो हाँ।
तो क्या लगता है पाकिस्तान अभी तक क्यों नहीं इस तरह की डेवलपमेंट कर सकता अपने किसी भी सेक्टर में?
uh, मैंने आपको बताया कि root cause is the same, कि हम लोग ना एक कंफ्यूज्ड एक स्टेट में रहते हैं हमेशा से। अगर आप भी अगर फिल्म मेकिंग या जो भी आप वीडियो बना रही हैं, deep inside you might be thinking कि पता नहीं ये बुरा काम है, पता नहीं हराम है या हलाल है। तो I guess वो हम लोग भी, it's I I myself as I call myself as a so called film maker, but I am not in that firm condition कि where I actually can show documentaries के ज़रिए openly things that are happening around the uh, city or around the country. तो because लोगों को डाइजेस्ट नहीं होती।
हमने इंडिया का कल्चर तो अडॉप्ट कर लिया, इंडियन वेस्टर्न हम यूज़ करते हैं, इंडियन चीज़ें हम मनाते हैं, होली में हम बड़े खुश खुश जाते हैं और बहुत सी चीज़ें कल्चर अडॉप्ट कर लिया। फिर हमने कल्चर तो ऑल ओवर द हमने यू यूज़ कर लिया, उसके बाद अडॉप्ट कर लिया, लेकिन क्या वजह है जो कि पाकिस्तानी लोग जो हैं वो इंडियन लोगों की तरह, चाहे अदर वो मुस्लिम हो या हिंदू हो, उनकी तरह हार्ड वर्किंग नहीं हो सके?
आ, देखें आपने फिर आपकी जो स्टेटमेंट है वो बहुत स्ट्रॉन्ग होती है। मैं ये पहले आपको वैसे बता दूँ अपार्ट फ्रॉम दिस इंटरव्यू कि आपने कहा इंडियन कल्चर, आप पहले देखिए इंडस वैली सिविलाइजेशन में जब आप डीप डाइव करेंगी तो आपको पता लगेगा कि this is the same culture that we all have. वो बीच में एक वो रेड क्लिफ्टन या पता नहीं नाम क्या था, माउंट बैटन, उसने एक लाइन खींच दी है, तो उसका मतलब ये नहीं है कि हम लोगों का कल्चर डिवीजन हो जाएगा। आई गेस हमें तो सबसे पहले ये ऑन करना चाहिए था। अगर होली है तो एक एक होते हैं रिलीजियस फेस्टिवल, एक होता है कल्चरल फेस्टिवल। आई गेस हमें वो सेलिब्रेट करना चाहिए, हमें वो ऑन करना चाहिए था इंडस वैली सिविलाइजेशन को अपनी जो क्लोज है।
बहुत अच्छा लगा, thank you so much.
Automatically जी ज़ाहिर बात है कि अगर एक मुस्लिम मुल्क जो है वो उस पर किसी तरह का कोई एलिगेशन आएगा तो ऑटोमेटिकली सारी जो मुस्लिम उम्मा है सब पे, यानी कि ये एक मेरा ख्याल है एक प्री प्लान्ड है मुसलमानों को बदनाम करने के लिए। मुसलमानों को है, पहले ही पूरे जो हमारा यूरोपियन है ये सारे ही मुसलमानों को एज टेररिस्ट शो करते हैं। तो ये मुसलमानों पे, मुसलमानों को बदनाम करने के लिए, उन्हें टेररिस्ट शो करने के लिए, और वैसे भी आ, आ, नहीं चाहते कि जो है ना मुसलमान दुनिया में ऊपर आएँ, इनको बदनाम किया जा रहा है। तो ये
सर यहाँ मैं आपकी बात काटती हूँ, आपने कहा है प्री प्लान है, प्री प्लान से आप क्या कह रहे हैं कि क्या ये मुस्लिम लड़का बंदा नहीं है, क्या इसको टर्की से नहीं भेजा गया, क्या वजह है जो आप हमें बताना चाह रहे हैं?
प्री प्लान मीन्स के ये यहूदी लॉबी है, ये मतलब आप समझें कि बंदा भी टर्की से पॉसिबल आया हो और इन्होंने बंदा पकड़ा भी हो, ये भी पॉसिबल है, लेकिन ये सारा एक गेम का हिस्सा हो सकता है ना।
कैसी गेम? आप मुझे यही तो बताएं ना कि टर्की का बंदा टर्की से आया है, मुसलमान है, इस्लामिक स्टेट से, फिर कैसे प्री प्लान हो सकता है?
तो कोई इसमें क्या कोई मुश्किल बात है कि अलकायदा वाले नहीं, एक एक बनी थी ना, उन, उनका जो मुस्लिम, उनका जो हेड था वो यहूदियों ने बनाया था, उनका जो कायद था वो यहूदियों ने उसको पूरी एक इस्लामी तालीम दी, उसके बाद उसको वो जहादी तंजीमों में उसको बना के भेज दिया। और ये ये प्लान था एक, ये कोई मुश्किल काम थोड़ी, आप अपना बंदा भेजें, टर्की भेजें, मुसलमान बना के भेजें, उसको सारे तौर तरीके आते हो मुसलमानों वाले, वो फिर बाद में आके जी वो उसको पकड़ लें और बताए जी सारी बातें वो इस तरह करे जी कि मैं बड़ा मुसलमान हूँ, सारा आपको आपका जो।
और अगर ये बात साबित हो जाती है कि ये मुसलमान ही है तो आप फिर क्या कहते हैं?
मैं कहता हूँ कि ये मुसलमान हो नहीं सकते इस तरह। मुसलमानों को अच्छा, ये एक बात है कि इस्लाम में जो है ना ख़ुद कश हमला जायज़ नहीं है। आप अगर चाहते हैं कि कुछ किसी के ख़िलाफ़ जाएं तो आपके पास एक प्रॉपर एक चैनल है, आप जहाद करें, हम मैदान में आएँ, आप दुश्मन के आमने सामने आएँ। ऐसे थोड़ी है कि आप जाके मतलब वो कर दें ख़ुद कश हमला, ऐसे नहीं है। अभी ये जो सलमान रुश्दी पे वो ईरानियों जो है उसके ऊपर हमला किया, उसको मारने की कोशिश की, तो फ्रंट पे आया है, उसने चाकू से उसके ऊपर वार किया, उसको ये नहीं किया कि वो उसको किसी बम से उड़ा दे या कुछ कर दे, साथ दूसरे लोगों को भी मारा जाए, ऐसा नहीं है।
आपसे बात करके थैंक यू सो मच। जैसे कि जानिए आपने हमारे पाकिस्तानी आवाम की राय, किसी ने कहा कि ये प्री प्लान और किसी का कहना था कि हमारे लिए ये शर्मनाक बात है जो कि इस्लामिक स्टेट का एक बंदा गया है इंडिया पे हमला करने। और मेरी पर्सनल राय ये है कि अगर ये फैक्ट है, अगर ये सोशल मीडिया की वीडियो, ये वायरल होने वाली वीडियो ये फैक्ट है, तो बहुत ही बुरी इमेज क्रिएट हो गया, क्योंकि आगे ही हम पर तोहमतें बहुत ज़्यादा लग चुकी हैं। लेकिन इसी के साथ आपकी राय का भी इजहार हम चाहते हैं, आप करें कमेंट बॉक्स में, इसका जवाब हम देंगे। मुझे दें इजाज़त। जाने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, बेल आइकन का बटन दबा के शेयर, लाइक और कमेंट करिएगा। मिलती हूँ कल न्यू कंटेंट और न्यू वीडियो के।
वीडियो खत्म हो गया और ये आखिर वाले भाई साहब थे ना, ये पक्का मुझे मदरसे के पढ़े हुए और किसी घटिया से मौलवी की बातों से प्रभावित हुए लगते हैं, क्योंकि इनकी बातों देख रहे हैं कैसे डिफेंड कर रहे हैं ये, ये किस तरह से मतलब बेकार बिल्कुल इलॉजिकल बात पर ये डिफेंड कर रहे हैं। ये है इनकी सोच और ज्यादातर पाकिस्तानियों की सोच ऐसी ही है ज्यादातर। आप इस बात को समझिए। देखिए, पाकिस्तान के साथ और रशिया के साथ जो संबंध हैं वो कभी अच्छे नहीं रहे हैं, ये बात आप सब जानिए। रशिया और भारत के संबंध हमेशा से अच्छे रहे हैं और इसमें कोई दो राय नहीं है कि दोनों एक दूसरे पर बहुत ज्यादा भरोसा करते हैं और यही भरोसा इस दोस्ती को और ज्यादा मजबूत बनाता है। और रही बात उस जो शख्स पकड़ा गया है वो बिल्कुल सही है, वो आतंकवादी संगठन इस्लामिक स्टेट का सदस्य था। उसको इस्लामिक स्टेट ने भारत में सुसाइड बॉम्बिंग करने के लिए भेज रहा था वो, और रशिया वालों को पता चल गया, रशिया वालों ने पकड़ लिया और उसमें उसने तुर्की का नाम लिया है। तो जाहिर सी बात है कि जो भारत के खिलाफ एक नेक्सस है जिसमें पाकिस्तान भी है, टर्की भी है, कतर भी है, उन सब का हाथ इसमें है। तो इस बात को समझिए कि रशिया कभी भी भारत के खिलाफ काम नहीं होने देगा। अगर उसकी जानकारी में आएगा, भले ही टर्की से उसका अच्छे रिलेशन है, लेकिन तब भी उसने वो बात छुपाई नहीं, उसने बताया कि देखो टर्की का नाम लिया उसने। तो ये अब आगे इसमें बहुत ज्यादा बहुत कुछ होने वाला है। और टर्की की तरफ से क्या कहा जाता है, देखिए वो तो इनकार करेंगे, जाहिर सी बात है कि इनकार करेंगे, वो कहेंगे कि ये साजिश है और ऐसा है और वैसा है। लेकिन रशियन एजेंसी ने इस बात को बताया है कि टर्की के इस्तांबुल में वहां पर मीटिंग्स हुई, आईएस के आतंकी जो हैंडलर थे उन्होंने उसको सारी डॉक्यूमेंटेशन दी, सारी जानकारी दी, सारा मिशन बताया कैसे जाकर सुसाइड बॉम्बिंग करनी है। तो देखिएगा टर्की पर कार्रवाई भारत करेगा जरूर और टर्की के खिलाफ इसको बतौर बहुत बड़ा सबूत ये पेश किया जाएगा। तो जल्दी हाजिर होता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद।